जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। मैं हूं Mayur Mogre. तो और आज के इस वीडियो में हम बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक देखने वाले हैं कि जो Central Goverment Security है वो किसे मिलती है और अगर किसी इंसान को दी जाती है तो उसके लिए पे कौन करता है, ये आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं। क्योंकि आप सभी को पता है कि kangana ranaut को Y plus security provide की गई है, तो इसीलिए ये जो चीज़ है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो आइए जानते हैं। आप मुझे Facebook, instagram पर फॉलो कर सकते हो Mayur Mogre इसी नाम से, और उसी के साथ साथ पीडीएफ वीडियो अपडेट्स के लिए telegram पर फॉलो कर सकते हो, लिंक सभी की डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। तो न्यूज़ क्या चल रही है? न्यूज़ है कि बॉलीवुड एक्टर kangana ranaut, उनकी फाइट हमें देखने को मिली है। फाइट मतलब कुश्ती नहीं, लेकिन जो बातों की फाइट है वो देखने को मिली है महाराष्ट्र में जिनकी सरकार है शिवसेना, उनके जो लीडर है sanjay raut, उनके साथ। अब यहाँ पर इसी के चलते उन्हें y plus security जो है ये प्रोवाइड की गई है, और किसके द्वारा की गई है? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा की गई है। अब इस सिक्योरिटी के तहत उनके साथ 11 कमांडोज जो है वो देखने को मिलने वाले हैं, जो कि कंटिन्यूअसली kangana ranaut के प्रोटेक्शन में रहेंगे। और kangana ranaut को मुंबई ना आने की धमकी जो है वो भी प्रोवाइड की गई थी, और इसी के चलते kangana ranaut जो है वो मुंबई आ रही है आज ही, और इसी के लिए यहाँ पर सिक्योरिटी जो है काफ़ी टाइट सिक्योरिटी उन्हें प्रोवाइड की गई है। हालांकि अगर आप न्यूज़ देखोगे तो एयरपोर्ट पर काफ़ी सारे लोग जो है अलग-अलग इसके वो भी यहाँ पर आए हैं kangana ranaut को प्रोटेक्शन देने के लिए। खैर, तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं जो ऑफिशियल तौर पर सिक्योरिटी प्रोवाइड की गई है, मतलब वाई प्लस कैटेगरी की जो सिक्योरिटी है उसके बारे में। अब ये जो 11 कमांडोज है ये तो kangana ranaut के साथ रहेंगी, लेकिन उसी के साथ साथ दो और कमांडोज जो है ये यहाँ पर उनको मोबाइल सिक्योरिटी प्रोवाइड करेंगे, और जो रेसिडेंस है उनका वहां पर भी जो गार्ड है वो वहां पर हमें देखने को मिलेंगे। अब देखिए वेरियस लेवल ऑफ प्रोटेक्शन कौन-कौन से मिलते हैं इंडिविजुअल को या फिर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को, सेंटर और स्टेट के, तो कौन-कौन सी सिक्योरिटीज हमें देखने को मिलती है। तो इसमें अगर ब्रॉडली देखा जाए तो छह कैटेगरीज जो है सिक्योरिटी कवर की वो देखने को मिलती है। एक होती है एक्स, दूसरी होती है वाई, फिर होती है वाई प्लस, फिर होती है जेड और फिर होती है जेड प्लस, और इन दी एंड सबसे हाईएस्ट सिक्योरिटी हमें देखने को मिलती है एसपीजी, मतलब स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप। ये जो स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप होती है खासकर जो प्रधानमंत्री है और उनके जो इमीडिएट फैमिली मेंबर्स है उनके लिए प्रोवाइड की जाती है। एक्स कैटेगरी अगर हम देखें तो देखिए जो अलग-अलग कैटेगरीज है ना, ये कैटेगरीज मतलब जो कमांडोज उनके साथ रह रहे हैं, कितने लोग उनके साथ रह रहे हैं, प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहे हैं, उसके हिसाब से कैटेगरीज में बांटे गए हैं। एक्स कैटेगरी अगर हम देखते हैं तो एवरेज इसमें जस्ट वन गनमैन जो है वो देखने को मिलता है कि इंडिविजुअल को प्रोटेक्ट करते हुए। फिर वाई कैटेगरी अगर हम देखें तो उसमें एक गनमैन मोबाइल सिक्योरिटी के लिए और एक यहाँ पर रोटेशनल बेसिस पर होते हैं स्टैटिक सिक्योरिटी के लिए।
फिर वाई प्लस अगर हम देखते हैं तो उसमें दो गनमैन जो यहाँ पर kangana ranaut के साथ रहने वाले हैं, तो वाई प्लस उन्हें प्रोवाइड की गई है। तो दो gunman plus four on rotational basis हमें देखने को मिलते हैं मोबाइल सिक्योरिटी के लिए, और एक जो है plus four on rotation residence security के लिए हमें देखने को मिलता है। मतलब यहाँ पर जब y plus security दी जाती है तो आप रेसिडेंस पे हो, घर पर हो, या फिर अगर आप कहीं पर जा रहे हो, ट्रैवल कर रहे हो, तो कंटिन्यूसली आपके साथ जो सिक्योरिटी है वो रहती है। जब हम जेड सिक्योरिटी पर आते हैं तो यहाँ पर सिक्स गनमैन आपके साथ रहते हैं मोबाइल सिक्योरिटी के लिए, मतलब आप कहीं पर भी अगर आप जा रहे हो तो उसमें आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाती है, यहाँ से वहाँ जा रहे हो तो। और प्लस टू जो है यहाँ पर रेसिडेंस सिक्योरिटी के लिए हमें देखने को मिलते हैं। और वही अगर हम z plus security की बात करते हैं, मोस्टली जो कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं उनको z plus security जो है प्रोवाइड की जाती है, जो स्टेट्स के चीफ मिनिस्टर होते हैं उनको z plus security provide की जाती है। तो जो z plus protection है उसमें दस सिक्योरिटी पर्सनल हमें देखने को मिलते हैं मोबाइल सिक्योरिटी के लिए। मतलब यहाँ पर कहीं पर भी आप ट्रैवल कर रहे हो तो आपके साथ दस जो गार्ड्स है वो यहाँ पर रहेंगे आपको प्रोटेक्ट करने के लिए, और दो जो है रेसिडेंस सिक्योरिटी के लिए हमें देखने को मिलते हैं। तो इस तरीके से जो प्रोटेक्शन लेवल है, जो लोग आपके साथ रह रहे हैं उसके हिसाब से ये बढ़ते हुए हमें देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर किसी को भी अगर थ्रेट मिलता है, मतलब आपको या मुझे अगर थ्रेट मिल जाता है किसी से, तो क्या हम भी यहाँ पर सिक्योरिटी क्लेम कर सकते हैं कि भैया हमको भी सिक्योरिटी चाहिए, हमको भी यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट जो है प्रोटेक्शन देना चाहिए? तो नहीं, ऐसा नहीं होता है। मोस्टली जो प्रोटेक्शन है ये इनफॉर्मली, जिसे वीआईपी सिक्योरिटी कहा जाता है, जनरली उनको दिया जाता है जो कि कोई पर्टिकुलर पोजीशन पर है, सिविल सोसाइटी में या फिर गवर्नमेंट में। अगर गवर्नमेंट में आप चीफ मिनिस्टर हो तो आपको सिक्योरिटी जो है वो तो देना ही पड़ेगा। अगर आप स्टेट में भी कैबिनेट मिनिस्टर हो तो आपको भी सिक्योरिटी जो है वो मिलेगी। अगर आप प्रधानमंत्री हो तो आपको तो अलग ही सिक्योरिटी मिलती है। अगर आप कैबिनेट मिनिस्टर्स हो तो फिर आपको भी यहाँ पर सिक्योरिटी दी जाती है, है ना। तो अगर आप गवर्नमेंट में या फिर अगर सिविल सोसाइटी पर भी कोई अगर पोजिशन पर हो तो फिर आपको यहाँ पर सिक्योरिटी जो है वो प्रोवाइड की जाती है। सेंटर जो है जनरली रिलेक्टेंट होती है यहाँ पर प्रोटेक्शन जो है इंडिविजुअल को देने के लिए, है ना। अब यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि कौन डिसाइड करता है कि यहाँ पर सिक्योरिटी जो है इंडिविजुअल को या फिर किसी को दी जानी है। तो लेवल ऑफ सिक्योरिटी जो होती है, मतलब यहाँ पर एक्स सिक्योरिटी देना है, वाई सिक्योरिटी देना है, वाई प्लस देना है, तो ये जो है ये कौन डिसाइड करता है, किसके द्वारा किया जाता है? तो ये डिसाइड किया जाता है एम एच ए के द्वारा, ठीक है। मतलब जो भी यहाँ पर उनको इंटेलिजेंस एजेंसीज के द्वारा जो चीज़ें रिसीव हो रही है कि हाँ इसको ये थ्रेट है, इसको ये थ्रेट है, इसको ये प्रॉब्लम है, यहाँ से इसको धमकी आ रही है, तो प्रोटेक्शन जो है वो दिया जाना चाहिए। तो इस बेसिस पर जो एम एच ए है उनके द्वारा यहाँ पर सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाती है, है ना। और एजेंसी जो है मोस्टली यहाँ पर जो सब्जेक्टिव मेजर्स होते हैं, जो थ्रेट ऑफ लाइफ हो, किस तरीके का थ्रेट है, उसके बेसिस पर जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर जनरेट हुई है सोर्सेज के द्वारा, उसके बेसिस पर देती है। इन्फॉर्मेशन जो है इस पे फोन कन्वर्सेशन हो सकते हैं, ह्यूमन इंटेलिजेंस के द्वारा इन्फॉर्मेशन मिल सकती है, ओपन थ्रेट जो आते हैं उसके द्वारा मिल सकती है।
तो अब यहाँ पर अगर थ्रेट के बेसिस पर जो सिक्योरिटी है वो प्रोवाइड की जाती है, तो फिर दीपिका पादुकोण जो है उनको करनी सेना के द्वारा काफ़ी थ्रेट्स मिल रहे थे 2017 में, तो फिर उनको प्रोटेक्शन जो है वो क्यों नहीं प्रोवाइड किया गया था, उनको सिक्योरिटी जो है एक्स बोलिए, वाई बोलिए, वाई प्लस बोलिए, क्यों प्रोवाइड नहीं की गई थी? तो देखिए यहाँ पर अगर हम देखें ना तो ये अकाउंटेबिलिटी बिल्कुल नहीं रहती है। मतलब अगर हम इंटेलिजेंस एजेंसी देखें तो बिल्कुल अकाउंटेबल नहीं है किसी भी स्टेटरी बॉडी को। ये अगर हम देखें तो ministry of external affairs, ministry of home affairs जो है उनकी इसमें हमें देखने को मिलता है। और इसीलिए यहाँ पर एजेंसी जो है ये किसको सिक्योरिटी प्रोवाइड करेगी किसको नहीं करेगी ये उनके ऊपर निर्भर होता है। ऐसा नहीं है कि अगर किसी ने बोला कि भैया मेरे को थ्रेट है, मेरे को फ़ोन कॉल आए हैं तो मुझे यहाँ पर सिक्योरिटी दो और मैं तो यहाँ पर एक अच्छे खासे पोजीशन पे भी हूँ, तो ज़रूरी नहीं है कि उनको सिक्योरिटी जो है वो दी ही जाएगी। और वो अकाउंटेबल भी नहीं होते, उनको बताना भी नहीं होता है कि हमको देना है नहीं होना है, ठीक है। ये भी चीज़ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब यहाँ पर क्या है, पर्टिकुलरली जहाँ पर वीआईपी सिक्योरिटी जो है वो इन्वॉल्व है तो वहाँ पर जो पब्लिक डोमेन है उस पर नहीं डाला जाता है कि क्यों हम यहाँ पर दे रहे हैं, इसके पीछे क्या कारण है, या फिर हम क्यों नहीं दे रहे हैं, इसके पीछे क्या कारण है, बिल्कुल नहीं बताया जाता है। ये इसीलिए बोला जाता है कि जो सिक्योरिटी यहाँ पर दी जाती है ये एक्चुअल में जो थ्रेट है उसके बलबूते पर नहीं, लेकिन पॉलिटिकल रीजंस जो है इसके बलबूते पर दी जाती है। अक्सर ऐसे जो इल्ज़ाम है वो भी यहाँ पर लगाए जाते हैं। तो अब यहाँ पर कौन-कौन से फोर्सेस जो है वो एंगेज होते हैं वीआईपी सिक्योरिटी के लिए। तो वीआईपीज अगर हम देखें तो उसमें मतलब अगर प्रधानमंत्री के अलावा देखें तो यहाँ पर national security guard, central reserve police force CRPF जिसे हम कहते हैं, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, तो ये जो है ये सिक्योरिटी कवर प्रोवाइड करते हैं। गवर्नमेंट जो है ओवर the years यहाँ पर उन्होंने कई बार कहा है कि जो बर्डन है वीआईपी सिक्योरिटीज का एनएसजी पर, ये यहाँ पर रिड्यूस किया जाए, क्योंकि एनएसजी अगर आप देखोगे तो मोस्टली जो टेररिज्म है उससे फाइट करने के लिए, टेररिज्म ऑपरेशंस जो होते हैं उसके लिए होते हैं, और इनको क्या किया जा रहा है तो सिक्योरिटी के लिए रखा जा रहा है। तो ये ना किया जाए ऐसा कई बार बोला जाता है। अगर आप देखोगे तो जो उत्तर प्रदेश है उसमें भी कई ऐसे मंत्री रहे हैं जिन्होंने एनएसजी सिक्योरिटी जो है वो यहाँ पर ली है। तो यहाँ पर इनका जो बर्डन है ये सिर्फ हम टेररिज्म तक ही सीमित रखें, टेररिज्म ऑपरेशंस तक ही सीमित रखें, ऐसा यहाँ पर बोला जाता है। और इसीलिए अगर हम देखें मोस्ट ऑफ दी जो हमें सेंट्रल गवर्नमेंट में भी जो मिनिस्टर्स देखने को मिलते हैं वो या तो सीआरपीएफ या सीआईपीएफ जो है उनकी सिक्योरिटी यहाँ पर लेते हैं। अब यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल आता है कि जो सिक्योरिटी दी जा रही है तो उसके लिए कॉस्ट कौन बियर करता है। तो देखिए यहाँ पर मोस्टली किसी भी इंडिविजुअल को जो अच्छे खासे पोजीशन पर है उनको ही सिक्योरिटी दी जा रही है, तो जो भी सिक्योरिटी दी जाती है उनको फ्री में यहाँ पर सिक्योरिटी जो है वो मिलती है। ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर क्या किया जाता है कि अगर आपको जो होम सिक्योरिटी है वो भी प्रोवाइड की जा रही है तो फिर आपके घर पर उनके रहने की व्यवस्था जो है वो करना पड़ता है। इसीलिए एक जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे तो उनको यहाँ पर सिक्योरिटी जो है Z plus security यहाँ पर प्रोवाइड की जा रही थी, लेकिन उन्होंने ये लेने से मना कर दिया था। रिटायरमेंट के बाद उन्होंने ये लेने से मना कर दिया था। उन्होंने कहा था कि देखो यार मेरे घर पर रखने की व्यवस्था नहीं है, तो इसीलिए मैं यहाँ पर जेड सिक्योरिटी नहीं लेना चाहता हूँ। लेकिन फिर उनके लाइफ को थ्रेट वेट कम हो गए थे, तो इसलिए उनकी जो सिक्योरिटी है वो भी डाउनग्रेड कर दी गई थी, जेड सिक्योरिटी जो उनको प्रोवाइड की जा रही थी। तो इस तरीके से यहाँ पर क्या होता है, जो एकोमोडेशन है इन सिक्योरिटी पर्सनल्स का, ये यहाँ पर प्रोवाइड करना पड़ता है। लेकिन कई कई बार ऐसा भी होता है कि आपको जो पैसे हैं वो भी देने पड़ते हैं। इसका एक एग्जाम्पल है कि यहाँ पर जो इंडस्ट्रियलिस्ट है मुकेश अंबानी, कौन नहीं जानता है, इनको यहाँ पर जो जेड सिक्योरिटी है, जेड कैटेगरी की सिक्योरिटी ये प्रोवाइड की गई थी 2013 में, क्योंकि ये समझा गया था कि इनकी लाइफ को जो है वो थ्रेट है। और जो गवर्नमेंट है उन्होंने कहा था यहाँ पर सीआरपीएफ जो उनकी सिक्योरिटी उनको दी गई थी, और गवर्नमेंट ने कहा था कि आप यहाँ पर 15 लाख रुपए पर महीना जो है वो सिक्योरिटी कवर के जो अंबानी है उनको चार्ज करो। तो इस तरीके से यहाँ पर जो पैसे हैं, कई कई बार ऐसा भी होता है कि जो इंडिविजुअल है उनको पे करना पड़ता है, लेकिन मोस्टली यहाँ पर जो गवर्नमेंट है वही यहाँ पर बियर करती है, और जो भी यहाँ पर सिक्योरिटी प्रोवाइड की जा रही है एकोमोडेशन ज़्यादा से ज़्यादा उनको देना पड़ता है। मोस्टली यहाँ पर सिक्योरिटी जो है वो फ्री में ही प्रोवाइड की जाती है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको पूरा जो किस्सा है यहाँ पर सिक्योरिटी के बारे में ये यहाँ पर समझ में आ गया होगा काफ़ी अच्छे तरीके से। और यहाँ पर अब जो kangana ranaut को भी सिक्योरिटी दी गई है वाई प्लस कैटेगरी की, तो इसके बारे में भी आपको अच्छे खासे पता चल गया होगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं हम अगले वीडियो में। जय हिंद।